मुझका फिरा नाम पुर्णम है, मैं गोर्विट सेनेर सेकंडे स्कूल की छात्रा हूँ मैं आपका एक इंचियर विचार गोष्ट्री में स्वाखता दियू आज का हमारा प्रोपिक है इंप्लिमेंटेशन और साइस और टेक्नोलोजी की देली लाइब टेक्नोलोजी ने हमारा जीवन को असान, बहुत असान बना दिया है और हमें इतनी सुशान्ती प्रोप्रान की है जिसके बारे में हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते वहीं टेक्नोलोजी ने सिर्फ मनुष्य की जीवन को ही नहीं सुधारा बलकि दे इस दुनिया की इविकास के सेत्र में करांपिकार बदलाव लाए हैं टैक्मोलोजी के एनल यूमिट लाप को देखर लोग इसके आते हो चुकी है टैक्मोलोजी की मतद से लोगों ने एक मानचित शंता का आकलन करने पे पदद की है वहीं मनिश्य का विकास और देश का विकास अग्मोलोजी से ही जुड़ा हुआ है प्रजोविकिन एक्मोलोजी का आप्दू एक्मोलोजी से तार्प्यों सभी मेत्वर्ड सिस्टम अथवा डिवाइस से है जिसका इस्तमाल विग्यान की दुनिया में खोज की प्रयोग के लिए किया जाता है हराम की विग्यान की दुनिया में उप्योग करने के लिए कुछी फोशल, विख्यान और सामथ्या का होना ज़रूरी है प्रजोविकिन एक्मोलोजी का महत्व आठेकमोनपूजी का अहन्रक इसकी जी को बिर घ्कते की विकास में मफिला कारती है, बलकि देष गुनिया की इंकासन में भी अपने को बहत में का अदाव हरती है। वहीं अगर किसी देश की आर्थिव पिकास की गती दिन में हैं तो उसका साफ साफ मत्र defend is कि वहाँ कि टैक्समारोजी पिछिटी हुई है टैक्समारोजी की साहता से पिछिटी हुई ओधयोगी का विस्ता की समझत विस्ता को सुधार्णी में मज़न भिन सकती है आज की जिंदगी से समदली तरका टेक्नोलोजी से जुद गया है, जिससे जिवन स्तर में ने सिफ उधार हुआ है meant the world की विकास में भी नई लपकर रहjor आई है टेक्नोलोजी की आर्थिक विकास में भूल का, टेक्नोलोजी और आर्थिक विकास एक दूसरे के पूरन है, टेक्नोलोजी की द्वारा ही विकास को आगे बढ़ाया जा सकता है, टेक्नोलोजी की मतब से ही नहीं नहीं पुरन और मशेरों का विस्कार होता है, जिससे कालियों आज़त विकास में बड़ा होता है, है विज्ञान का महत्तर, विज्ञान ना जिए जीवाने की प्रतेख mi-नोद राक्रास का उन किया है, यह वचिळ्णो, कारों, मिलो, और कारों कारों का शोर है, जो सुभें मैं हासर हो जाता है, हम जो खाना घाते हों, हम जो कपड़े इताब और आजात को पड़ते हैं, हम जो आनत लेते हैं, हम जो खेल खेलते हैं, आदिकारों में हर एक्ति को जीमत के हर शेत्न में विज्ञान का असा मरस्म होता है, यह कि विज्दी की रोश्नी, विज्दी के पंखे, रेडियो या सिनिर्मा भी नहीं है, जो कि हमारे इजै आजाता है, वेर किसी ने किसी तरह से विज्दी जुर्णा हुआ होता है, जो चीजे हम दाने के जिर्मन में व्योग करते हैं, बे जादा तर विज्दी कारणी होते हैं, हमारे विज्दी हमारे कपने कारणों में बनाए जाते हैं, जो विज्दी के इस तरिकों का अस्ताम करके किई जाते हैं विग्यान ने समय अवदूरी पर विजय क्राप्त की है हम एक ज़गा से दूसरे स्थान पर यादा कर सकते हैं सुबह हम दुनिया के सभी वागों में कर होने वाली बटनाओं के बारे में पढ़ सकते हैं हम कर पैठी रेडियो या टेलीफोन की मदद से अ और ऐसा पतीत कर सकते हैं कि वह हमारे सामने ही है और हम उनके दर्शकों का हिस्सा है तो हमारी द्यानिक जिवन चाहिए में विग्यान का बहुत ज्यादा महता हो है धन्यावन